सभी को नमस्कार। आज हम इस पाठ के प्रश्नोत्तर कर रहे हैं। पाठ का नाम है galta loha। इसमें हमारा पहला प्रश्न है, कहानी के उस प्रसंग का उल्लेख करें जिसमें किताबों की विद्या और घन चलाने की विद्या का जिक्र आया है। ये हमारा पहला प्रश्न जो है, इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर कहानी में धनराम लोहार पिता का बालक था, उसके दिमाग में गणित नहीं बैठता था। मास्टर त्रिलोक सिंह उसे तेरह का पहाड़ा पढ़ाते पढ़ाते थक जाते थे और संटी से पीटते थे। उधर धनराम के पिता गंगाराम उसे लोहार का काम सिखा रहे थे। वे उसे सान चढ़ाना, धोकनी फूंकना, हथौड़ी चलाना और घन चलाना सिखा रहे थे। वे भी गलती करने पर उसे छड़ी या हत्थे से पीटा करते थे। इस प्रकार धनराम एक साथ दो दो विद्याएं सीख रहा था। पहली पढ़ाई की विद्या और दूसरा लोहार के कर्म की विद्या। सेकेंड हमारा क्वेश्चन आता है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी कई बार एग्जाम्स में आ भी चुका है, इसे आप ध्यान से सुन लीजिएगा। इसमें प्रश्न जो है वह यह है कि धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंद्वी क्यों नहीं समझता था। यहाँ पर धनराम स्वयं को नीची जाति का और मोहन को ऊंची जाति का समझता था। दूसरे मोहन कक्षा में उससे अधिक होशियार था और मास्टर त्रिलोक सिंह जी ने उसे कक्षा का मॉनिटर भी बना दिया था। तीसरे मास्टर जी कहा करते थे कि वह एक दिन बड़ा होकर उनका और स्कूल का नाम रोशन करेगा। और यही सब बातें थी जिनके कारण धनराम मोहन से कभी भी कंपटीशन नहीं करता था, स्पर्धा नहीं रखता था। उसने उसे अपने से ऊंचा मान लिया था। उसके बाद हमारा क्वेश्चन आता है, धनराम को मोहन के किस व्यवहार पर आश्चर्य होता है और क्यों? धनराम को मोहन के हथौड़ा चलाने और लोहे की छड़ को गोलाई देने की बात पर आश्चर्य हुआ था। उसे मोहन की कुशलता पर इतना आश्चर्य नहीं हुआ, बल्कि उसके निरभिमानी जो उसका व्यवहार था, उसका जातिगत अभिमान रहित जो व्यवहार था, उसके कारण उसे आश्चर्य होता है। मोहित मोहन जो था पुरोहित खानदान का लड़का था और उसे ऊंची जाति का माना जाता था और यहाँ पर वह लोहार का कार्य कर रहा है जिसकी आशा नहीं की थी कभी भी धनराम ने, इसलिए उसे आश्चर्य होता है कि किस प्रकार से मोहन ने अपनी जाति को भुला करके यह काम करना स्वीकार किया। उसके बाद हमारा प्रश्न है, मोहन के लखनऊ आने के बाद के समय को लेखक ने उसके जीवन का एक नया अध्याय क्यों कहा? क्यों कहा है? देखिए, लखनऊ से आने के बाद मोहन के जीवन में परिवर्तन आ गया। यहाँ उसे अपने घर से दूर रहना पड़ा था और आपको जैसे कि मैंने कहानी में बताया भी था कि उसे घर के सारे काम करने पड़ते थे। गांव में रहने पर उसकी शिक्षा जो थी वो बिल्कुल बंद हो चुकी थी, क्योंकि यहाँ पर चार किलोमीटर उसका जो स्कूल था वो जाने में उसे काफ़ी दिक्कत आती थी, रास्ते में दिक्कत आती थी। और जब वो शहर चला जाता है तो वहाँ वह पढ़ाई करता है और वहाँ से जब लौट कर के आता है तो यहाँ आकर वे रास्ते खुल जाते हैं, उसे पढ़ने का अवसर मिलता है। साथ ही उसे नौकर की तरह रहने के लिए भी विवश किया जाता था। यह अध्याय काफ़ी सुखद नहीं था, परंतु था तो नया अध्याय ही। उसके जीवन में कैसा अध्याय था? नया अध्याय था। जब वो लखनऊ चला जाता है और उसका जीवन परिवर्तन होता है, वहाँ पर वह शिक्षा प्राप्त करता है। यही सब चेंज जो है उसकी लाइफ के लेखक ने यहाँ बताए हैं। उसके बाद प्रश्न आता है, मास्टर त्रिलोक सिंह के किस कथन को लेखक ने जबान के चाबुक कहा और क्यों कहा? जबान के चाबुक जो हैं वो मास्टर त्रिलोक सिंह जी ने जो शब्द कहे थे, तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है रे, विद्या का ताप कहाँ लगेगा इसमें, ये जो शब्द थे वो जबान के चाबुक से उसकी तुलना की है। लेखक ने इन व्यंग्य वचनों को जबान का चाबुक कहा। जिस प्रकार से जीभ की चोट जिसे कहा जाता है, सरल भाषा की बात करें तो सचमुच इन शब्दों की चोट शारीरिक चोट से भी अधिक पैनी थी और मास्टर जी ने यह कहकर धनराम का मानसिक बल गिरा दिया था। उसके मन पर बैठा दिया गया कि बस वह लोहार का काम सीख सकता है और शिक्षा प्राप्त करना उसका काम नहीं है। उसके बाद हमारा प्रश्न आता है, बिरादरी का यही सहारा होता है, ये किसने किससे कहा? किसने किससे कहा, इसका हम उत्तर देखेंगे। यह वाक्य वंशीधर ने बिरादरी के युवक रमेश को कहा था। दूसरा हमारा प्रश्न है, किस प्रसंग में कहा था? वे अपने बालक की पढ़ाई को लेकर के चिंतित थे, आसपास कोई स्कूल नहीं था, चार किलोमीटर पढ़ने के लिए उनके बच्चे को जाना पड़ता था और तब रमेश ने जवाब दिया था कि उनके साथ लखनऊ बच्चे को भेज दीजिए, जहां परिवार में चार सदस्य हैं वहां पांचवा भी रह लेगा। यह प्रसंग था। तीसरा इसी में क्वेश्चन है कि किस आशय से ये कहा? बंसीधर तिवारी ने उपरोक्त वाक्य कृतज्ञता के भाव से कहा था। वे कृतज्ञ फील कर रहे थे। उनका आशय यह था कि जाति बिरादरी का यही लाभ होता है कि हम लोग अपनी बिरादरी वालों की हर संभव सहायता करते हैं। घ नंबर जो प्रश्न है, क्या कहानी में यह आशय स्पष्ट हुआ है?
इस कहानी में वंशीधर तिवारी का आशय सिद्ध नहीं हो सका। रमेश ने जिस सहानुभूति से मोहन को पढ़ाना लिखाना स्वीकार किया, वह उसे यहाँ पर पूरा नहीं कर पाया, बल्कि वह मोहन का शोषण करता है और उसे नौकरों की तरह रखता है। और अगर हम वास्तविकता की बात करें तो बिरादरी के नाम पर यह कलंक है, क्योंकि इसमें शोषण हमें स्पष्ट दिखाई देता है। यहाँ पर सेकंड प्रश्न पर आ जाते हैं। उसकी आंखों में एक सृजक की चमक थी। कहानी का यह वाक्य किसके लिए कहा गया है? यह वाक्य मोहन के लिए कहा गया है। किस प्रसंग में कहा गया? मोहन धनराम लोहार की आफर पर बैठा। धनराम एक मोटे छड़ वाले लोहे को ठीक से नहीं मोड़ पा रहा था और मोहन ने अपनी जाति की परवाह न करते हुए उसे कुशलता से सही कर दिया। यहाँ पर उसकी आंखों में सफलता के सृजन की चमक आ गई। यही प्रसंग जो था उसमें यह कहा गया था। यह पात्र विशेष के किन चारित्रिक पहलुओं को उजागर करता है? तो यहाँ पर जाति धर्म के भाव से अलग होने की बात को बताता है। मोहन पुरोहित खानदान का पुत्र होते हुए भी ऊंच नीच के भाव से मुक्त हो गया था। इसी बात को यहाँ पर इस वाक्य में हम देख सकते हैं। अभी आज के ये हमारे सारे पाठ के साथ वाले प्रश्नोत्तर हुए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम पाठ के आसपास के वीडियो करेंगे, जिसमें इन्हीं प्रश्नों के उत्तर हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में पाठ के आसपास। Thank you for watching.